से चेहरे को धक कर रखे छीकते या खासते समय नाक और मुह को रुमाल या टीशू से धके प्रयोग किये ये टीशू को तुरंत कोड़े दाम में डाले सामाजिक आयूजनों और भीर भाड़वाली जगों से दूर रहे सही, सती, सपश्ट और विश्वसनिये खबरों के लिए डीडी न्यूज देश का सबसे भरोसे मंद टेलिविजिन न्यूस टैनल रॉय्टर्स इंस्टिट्यूट के सर्वे के अनुसार लूगों का लोग प्रसारत पर सरवाधिक भरोसा डीडी न्यूस सबसे ही विश्वसनिये और reliable channel है इसमें कोई भी किसे तरह की commercialization नहीं है दूर दर्शन जो है, वो आपको सिरफ न्यूस बताता है तोर मरोड करके आपको कोई भी न्यूस प्रेज़ेंट नहीं की जाती है पूरदर्शन है एक जो रिलिवेंट नीज दिखाता है इस मुकाम के लिए सभी दर्शकों का धन्यवाद भारत का विश्वास, टीटी नीज के साथ आफूर। नीज चाहला पूर्टी विश्पार के लिए प्neचाना पाथ। रिलिवेंट नीज नीज खड़िकन का लिए। मेंट फूर्टी लाट इसे लेक्से-टीज्वास के लिए। कर्णी करद सोटम। प्रवारी कि प्रवाटश कर दो इन वैस्थ झेल की तर लॉटेव ऑज्टी ओग फटो लॉटी यूग कि झास्ट टिवर इन वेटी वना था टॉट इर एफट लॉटेजितू कर लॉटिट अजर्डरिकोर धंट कर लॉट्छ कि झास। करोना के विरुद्ध लड़ाई में सही और सटीक जानकारी है एहम भामक प्रजार को दूर करने और लोगों की शंकाओं के समाधान के लिए दूर दर्शन दा रहा है विशिष्ट डॉक्टरों की राय अपने डॉक्टर स्पीक कारिक्रम में हर रोज दो पहर दो से तीन बजे डीडी न्यूस पर अपने सवालों के लिए डायल करें 011-23387-031 लूब यारक कारें involves assignments with युझ मों उल्लींस आखरना लोजज से फघरईकर कारें अविज़न सीटी कारें लुब पहलतीしまके विए अज़न पकरोण की जाने खनाञिकर की बदेग, लुगियाल है लाँ लाँ वाँ वाँ लाँ लाँ अजैवी लाँ क्वाँ लाँ हमारी आज की तेजस्विनी एक अल्ट्रा रनर है जिन्होंने दौर के जरीए अपनी पहचान भी बनाई और साथी साथ कई रिकॉर्ड्स भी बनाई नमस्कार स्वास मंत्राले और दूरदाशन के इस विशेश कारिकर्म में आप सभी कहार दिक स्वागत है मैं हूं संजीव उपाध्याएं दुनिया में समय करोना की तीसरी लहर का खत्रा है हमारे देश में ये लहर कितनी तीवर होगी ये दो बातों पर निर्भर करेगा कि हम सेफटी प्रोटेकॉल यानी कोरोना अपरोप्रियेट ब्यहیवेयर का कितना पालन करेंगे और कैसे करेंगे इन दोनों बातों की जो महत्ता है और इनका जो महत्तु है उसको समझने के लिए बार बार सरकार दौरा प्रयास के जाते हैं आरेक्रम के माध्धिम से भी हम आपको बताने की कोशश करते हैं कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है लेकिन दूसरी तरफ हम लगातार ऐसे लोगों को भी देख रहे हैं जिन्हों ने अपनी घलतियों की वज़े से खुद को और अपनों को परेशानी में डाला। तो सावधानी बेहर जरूरी है जोन एलिया का एक शेर याद आता है वो ये कहते हैं मैं भी बहुत अजीब हूँ इतना अजीब हूँ के बस खुद को तबाह कर लिया और मलाल भी नहीं दूसरी लहर के बाद बहुत से लोगों का लापरवाही का वेवार सब को निराश भी कर कर अब हर रोज अपने वेवार को इस तरह से रखें कि हम कोरोना की तीसरी लहर को दूर रख सकें उसका प्रभाव कम कर सकें और यह सब कैसे करना है हमें क्या क्या बातें समझनी हैं जानते हैं हमेशा की तरह विश्यशक्यों से हम स्वागत करते हैं स्टूडियो में हैं ड दॉक्टर एनके अरोडा आप ग्लोबल एग्जेक्टिव डिरेक्टर इंकलें ट्रस्ट और साथ ही आप कोविट टास्क फोर्स के अध्याक्षन बहुत स्वागत दॉक्टर अरोडा आपका भी सबसे पहले चर्चा की शुरुआ दॉक्टर अरोडा आप ही से हम करना वैक्सिनेशन इस समय अगर हम वैक्सिनेशन की बात करें तो देश में टीका करंण किस तरह का चल रहा है कैसा चल रहा है तो सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूँगा कि टीगा करण ने जो तेजी पकड़ी थी जून के मद्द से वो तेजी बनी हुई है हम पहले हमारा एवरेज 15 से 20 लाख टीके होते थे प्रती दिन के लेकिन अभी जैसे कि आज है लगभग 45 या 50 लाख टीकों के बीच में आज टीके लगे हैं डोजिस लगी हैं और अब हमें प्रोग्राम को पूरा अच्छी तरीके से मालू है कि हमारे पास इस महीने कितनी डोजिस हैं तो जुलाई के महने के लिए 12 करोड डोजिस थी और ऐसा लगता है कि आलड़ी हम लोग करीब 40 करोड के आस पास पास पहुंच ग करता है इसी प्रकार आगे के आने वाले समय के लिए यानि की अगत्स पहली अगत्स से लेकर 31 दिसंबर के बीच में 135 करोड टीकों का इंदजाम कर लिया गया है और ये किसी आजम्शन पर बेस नहीं है ये वास्तविकता है और ये टीके 135 वो हो गया और रफली 45 या 50 करोड ये हुए फुल मिला करके हमारे 180 करोड टीके हो जाते हैं 18 साल से उपर के लोग करीब 92 या 94 करोड है तो लगभग हरेक वैस के लिए हमारे पास टीका उपलब है और दिसंबर के आंद तक हरेको दो टीके जो लगने हैं वो लग जाने चाहिए तो ये तो हमारे टीका करण की स्थिती है और हम एक ही दिन चाहिए हुआ था 21 जून को कि हमने 91 लाग लोगों को टीका लगाया था हमारी जो शमता है रोजाना टीका लगाने की लगभग एक करोड से 7 करोड लोगों को टीका लगाया जा सकता है तो हमारी शमता में कोई भी शंशय नहीं होना चाहिए और जैसे जैसे टीके उपलफ होते चल जा रहे हैं और प्रदेशों की तरफ से अब बहुत अच्छा एक अरेंडमेंट किया जा रहा है मैनेजमेंट सप्लाई का और डिलिवरी का जिससे की पहले से ही मालूम होता है कि आज के दिन यानि कि आप कल शाम को यह देख सकते हैं डैश है तो सप्लाई चेन का सिस्टम पहले से बहुत बैतर हो गया है कहीं कहीं प्रॉब्लम है वह बिल्कुल इता बड़ा एक कारिकरम चल रहा है लेकिन ओवरॉल एक बैतर स्थिती में पहुंच गया है और कीसरी चीज यह है कि अब हम देख रहे हैं कि अर्बन एरिया के साथ- और रोजाना हम देख रहे हैं कि लगभग आदा-दा जो टीका करंट केंद्र है वह आधे शैरी शेत्रों में हैं आधे गरमीन शेत्रों में और अल्टिमेटली जैसे कि हम सब को मालूम है लगभग 65 से 70 पतिशत हम लोग जो हैं वह गरमीन शेत्रों में रहते हैं और देश के हर को कोने में हमारे टीका करण रिक्रम की पॉंच है ड्रॉक्टि अरण, आप ने कहा कि हमारी क्षमता जो है, समय एक से सवा करोड टीके लगाने की है, तो हम ये कब तक इस लक्ष को हम प्राप्ट कर लेंगे, कब से हम ये लगाना शूरू कर देंगे, किसे हैं कि कितने समय में एक महीने में डेर्ड महीने में तो ये सारे टीकिव की उपलब्दता पर है जैसे जैसे टीक्व कीपलब्दता इस महीनEымच करोड़, तो उसके हिसाब से उसकोड़िस्टी 것은 टीकिविश। माईने में अगर 20 करोड टीके इक काम करते हैं और बढ़ते बढ़ते हमारे सेभ्टेमबर अक्टूबर में 35 करोड टीके हमारे रहे ह्मारे पाइन अपलाप्द केरीक तो टीकों की उपलाप्द तक टीक करा tonight गयंद्र करें और उसका पहलाओ आख यह 3 की 3 प्रक्तिनों चीजे एक साथ देखी जाती हैं और उस इसाब से हम देख रहे हैं कि पिछले लगभग चार हफते, पांच हफते में औस तन हर टीका करण के इंदर पर 120 से 150 टीके लगा जा रहे हैं अगर आप एक आवरेज निकाले आवसत निकाले तो वो इस सिती है ठीका करण के साथ ठीकों पर भी बहुत सारे सवाल हैं वो भी हम आपके पास आएंगे फिर से डाक्टर अरोडा डाक्टर उमा एक बात ठीका करण बहुत ही महत्वपूर्ण पूरे दुनिया में सब ने माना है कि चाहे कुछ भी करिए लेकिन ठीका तो लगवाना ही है करोना से बचने के लिए बहुत जरूरी है और तब ही हम दुनिया को करोना मुक्त कर सकते हैं लेकिन दूसी तरफ है बेवार बदलने वाली बात कि अपने आपको ढालना है इस तरीके से कि हमारा करोना अप्रोप्रेट पिहेविर कभी भी कमजोर ना पड़े अगर हम बात करें प ये कहना चाहूं गी की जो लोग कह रहे हैं कि फटीघ हो गया है ज्याइट तो उनको ये समझना चाहिए कि जिंदगी सिर्फ एक दिन की नहीं है एक साल की नहीं है जिंदगी के बहुत सारी साल होते हैं जो जो अगर उनको एक-डो साल कुछ प्रिकॉशंस के सात कुछhh IM B के साथ अगर रहना पड़ता है, जैसे कि घर में रहना है, बिना मतलब उनको बाहर नहीं जाना है, शौपिंग थोड़े दिन के लिए वाइड करनी है, तो वो इसको बड़े आराम से कर सकते हैं, क्योंकि हमने देखा कि particularly after second wave, जो कि बहुत जादा सारा system overwhelmed हो गया, इतना burden पड़ा, मुझे लगता है, हर परिवार ने किसी ना किसी अपने को खोया है, इस second wave के दौरान, तो वो एक factor होना चाहिए, लोगों को ये सोचने के लिए, कि हम अपने आप पे पूरा control रखे हो, जो भी हमारे आसपास जो लोग है, उनको भी बचाना है, तो सिर्फ इंडिया में ही टीका करण नहीं होना है, दूसरे पूरे globally होना है, तो लोगों की जो movement है आज के time में, वो भी इतनी जादा है कि अगर मान लीजे हमारी population पूरी vaccinate हो भी गई, फिर भी infection persist कर सकता है, तो इसलिए behavior change करने की बहुत जरूरत है, और fatigue मत आने दें, और इ जिए इस दौरान में, और introspect करें, जो कुछ ऐसी चीजें सिखाने भी आया है ये वक्त हमें, जो हम भूल चुके थे, अन्धी दौड में भागे जा रहे थे, पता नहीं क्या अचीव करने के लिए, इस दौरान में ऐस डॉक्टर मैंने ये देखा कि लोग फोन कर रहे थे कि कितना भी खर्चा हो जाए और एक ICU bed मिल जाए हमें अपने किसी relative के लिए और उनको नहीं मिला, unfortunately उनको उसे खोना पड़ा, तो बहुत जरूरी है कि human relationship build up करें, जिससे कि बाहर कहीं भागने की और जरूरत ना पड़े, और fatigue जो है कह रहे हैं आप वो उनको मैसूस ना हो, आप से हम ये भी समझेंगे कि ये किस तरीके से अपने मन को विचलित ना होने दें, बहुत से लोग जरा सा अनलॉक होता है तो उसके बाद निकल पड़ते हैं, ये बातें भी जरूर हम समझेंगे और साथ ही साथ कुछ लोगा ये भी कहना है, कि करोना ने दरसल इनसान को जो सिखाया है, अगर वो न समझे तो फिर भला कौन समझा पाएगा, हमें क्या करना है, मास्क लगाना है, और क्या क्या करना है, आई ये जरा इस संदेश को देख लेते हैं रोकेंगे मास्क नहीं तो टोकेंगे, करोना को रोकेंगे चलो इरादा करते हैं, चलो मिर कर साथ समरते हैं, नई सच्छाई में धरते हैं सावन को अपनाएंगे दूएंगे हाथ और धुलाएंगे बस खड़ी खड़े ना देखेंगे मास्क नहीं तो टोकेंगे करना को रोकेंगे ये सच है नहीं चुलाती है मिलकर हमको लड़ना होगा जीवन की है परवा अगर तो कुछ बातों पर अड़ना होगा जो फिर दूरी अपनाएंगे नहीं लीतिये सिख लाएंगे सब के बारे में सोचेंगे मास्क नहीं तो टोकेंगे करना को रोकेंगे बहुत जरूरी है कि हम करोना अप्रोपेट बेहिवियर अपना हमेशा बनाए रखें और मास्क लगाना कभी न भूलें और मास्क भी ठीक से लगाएं और इस समय कारिकर में हमारे साथ जोड़ गई हैं स्टूडियो में डॉक्टर नीर्चा भातला आप प्रोफिसर एन हेड ऑप्स्टेक्रिक्स और गानेकॉलिजी एम्स बहुत स्वागत आपका आप पास्टेयर परसन फॉक्सी कमिटी फॉक्सी यानी फेडरेशन ऑफ ऑप्स्टेक्रिक्स और गानेकॉलिजिकल ससाइटीज ऑफ इंडिया बहुत वागत दॉक्टर नीर चाहब का चर्चा की शुरुआत ब्रेक्टेबाद हम कर रहे हैं तो आप से हम यहां यह समझना चाहेंगे कि टीका करण की जैसे बात चल रही थी अभी टीका करण अगर महिलाओं में और खास तोर पर अब जो दो गाइडलाइन जोर आ गई हैं कि लेक्टेटिंग मदर्स की और प्रेग्नेंट विमन की यह कितना महतुपूर्ण हो जाता है और खास तोर पर भारत के अगर हम परिप्रेक्ष में देखें तो यह एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप फॉर्वर्ड हुआ है हमारी सरकार की ओर से क्योंके करीब अठाइस लाग महिलाएं हैं जो इस में अफेक्ट हो जाती हैं और इनका ना वैक्सिनेशन ना पाने से हमने देखा कि सेकंड वेव में बहुत ज्यादा समस्याइं हुई ही मदर्स को भी और उनके बच्चों को भी गळब बती महिलाओं के होने वाले बच्चे को भी क्योंकि बहुत सिवेर वेव हुआ पहली वेव में यह नहीं देखा गया था पर दूसरी वेव में मदर्स के बहुत ज़्यादा documentaries पहलें को दिलिर्ण भी हुई ना या तो माह के हेल्थ के कारण तो बहुत ज्यादा हमारी जो संस्था फॉक्सी है 38,000 इसके मेंबर हैं देश में सब ने बहुत जोर दिया कि ये उपलब्ध होना ही चाहिए तो जैसे ही कोविड वरकिंग ग्रूप को तसली हुई कि इसका डेटा ठीक है गर्वती महिलाओं को देना सेफ ह उनके बच्चों पर आंच नहीं आएगी बलके फाइदे मंद रहेगा इस दौर में तो इस चीज का तुरंत अप्रूवल दिया गया है और ये बहुत ज़रूरी है कि हम फटा फट वैक्सिनेशन लगवाएं ताके कभी आगे थर्ड वेव आने से पहले अब जितनी गर्व वस्ता के किस दौर में यानि शुरुवात में ही या कब ठीका लगवाना ज्यादा सुरक्षित होगा ये बहुत अच्छा प्रेशन है आपका और बहुत वैलिड प्रेशन है और ये देखा गया है कि इसको किसी भी ट्राइमेस्टर में लगाया जा सकता है इस से बच्चे क उपर कोई effect नहीं आएगा उसके बनावट पे या उसकी function बच्चे की किसी प्रकार से भी तो जल्द से जल्द लगवाने की सला दी जा रही है क्योंकि जैसे आप जानते हैं कुछ gap पे ही लगता है दूसरा dose और हम चाहते हैं कि pregnancy के बहुत advance होने से पहले antibody का title अच्छा robust हो जाना चाहिए कुछ उमीद ये भी है कि शायर ये बच्चे के वह तरफ भी transfer होके बच्चे को भी सुरक्षा दें बट मेन मा को देखते हुए third trimester आने से पहले यदी TK लग जाते हैं तो वह बहतर होगा तोक्टर हरुर अपके पास आना चाहेंगे चर्चा में और ये समझना चाहेंगे कि इस वक्त बहुत जब भी तीसरी लहर की बात होती है तो इस बात को लेकर बात होती है कि तीसरी लहर अगर आएगी तो बच्चों के लिए बड़ा खत्रा है और फिर उससे जुड़ा हु वहा जो एक और जो इशू है वो है टीका करण का कि बच्चों के लिए टीका करण का कि इस वक्त ट्रायल्स भी चल रहे हैं और ये भी खबरें आ रही है कि शायद बहुत जल्द बच्चों के लिए वैकसीन उपलब्ध होगी आपकी क्या रहा है इस बारे में और अगर वैकस कर रहे थे हैं को इसी बीच में वहां के डिरेक्टर साभ से बात कुई आचछा और ईक जैसे की आज कल कोई मरीज या बच्चा अस्कताल में ताकिल होता है तो उसमें को बीड मलुट का संख्रमन होता है लेकिन कोई लक्षन होता है बच्चों में ये जो संख्या है लगभग 90 से पिचानले परुशब होता है तो अगर आप आपकी आरोतरब जैसे पॉंडचेरी में इस समय बहुत इंफेक्शन चलता है तो बच्चों के अंदर भी वाइरस भूम रहा है लेकिन उन में कोई लक्षन नहीं है जब वो अस्पताल में आते हैं तो उनकी सबका जाच होता है और किसी को दिल में छेब की बिमारी है या किसी को कोई टाइफाइट बिमार है और यही एक तरह से गलत ख़पर फैली या फैलाई गई कि वही बच्चों में बहुत जादा एक तम 40-50 बच्चों में यह इंफेक्शन हुआ जी वो ऐसा नहीं था यह मैं अभी अभी उनसे एक तरह से अपना संश्य दूर करने का प्रयास किया है अब आपने जो सवाल पूछा कि बच्चों में पहली जो लहर थी और दूसरी लहर इन दोनों का डेटा देखा गया है और बिल्कुल एक तूसरे के ऊपर जैसे सुपर इंपोस करता है पहली लहर में दस साल से कम केवल 2-3 प्रतिशत बच्चे थे दूसरी लहर में भी दो से 10 साल से कम 2-3 प्रतिशत बच्चे ही थे और जहां तक मिल्तु है कुल मिलाके टोटल जो मिल्तु का आपड़ा था उसमें 0.2 परसेंट जो थे 10 साल से कम के बच्चे थे कहने का अभी प्राय ये है कि बच्चों में इस बीमारी का दूसरी लहर में भी कोई विशेश जो कहते हैं देखा किया ऐसा लगता है कि आगे आने वारे समय में भी ऐसा नहीं होगा बलकि इश्वर की कृपा है बच्चों पर कि दस साल से कम चोटे बच्चों पर ये बीमारी का बहुत असर नहीं होता अगर लक्षम होते भी है तो एक जुगाम की तरह खासी जुगाम होता है और बहुत ही कभी कभात उनमें समस्या होती है अब रही बच्चों में विन का बात तो ये एक गर्व की बात है क्याम है हमारे मेरे को लगते आगले दो-तीन हाप्तिं Mareket में उपलब्त हो जाएगा लोगों के लिए उपलब्त हो जाएगा और वो है 12-18 वालों के लिए अगले महीने दो महीने में इसके लिए एक तरीके से DCGI से परमिशन दिन सकती है इसके अलावा जो हमारी एक भारतिय वैक्सीन है को वैक्सीन उसका ट्रायल भी चल रहा है दो साल से 18 साल के बच्चों और वो अक्टूबर तक उसकी वे रिजल्ट आ जाने की संभावना है यानि कि इस साल के आखरी तिमाही तक या अगले साल की पहली तिमाही में हम ऐसी स्थिती में होंगे कि बच्चों को भी टीका दे सकेंगे तो जहां तक एक साइंटिफिक सोच है कि सबसे पहले जो वयस्क हैं उनको टीका लग जाए जैसे कि शुरुवात हमने करी कि जिए का जो अरेंग्मेंट किया गया है बड़े वयस्कों के लिए उनको टीका लग जाए तूंकि बच्चों में विशेश प्रभाव नहीं होता मिर्त्यू की संभावना, अस्पताल में दाफिल होने की संभावना, आईसी यू की रिक्वाइर्मेंट ये सारी वयस्कों में होता है तो अगर हमारे वयस्क उसमें प्रतिरोदक शम्ता पैदा हो जाती है तो एक बहुत बड़ा हमारे लिए सकून का विशे रहेगा और इस बीच में अगर स्कूल खोले भी जाते हैं तो उसमें कोई खास समस्या नहीं है कि जैसे जैसे लहर बढ़ी है बहुत सारे लोगों को प्रभावित हुए है बच्चों को विशेश प्रभाव पढ़ने वाला नहीं है एक चीज और भी सोचने की ज़रूरत है कि 18 साल से हमारे लिए इस समय प्रमुक्ता है, प्रायरिटि है कि वैसकों को ठीका लग जाए वह बिमार होने की संभावना, उनके अस्पिल में दाखिल होने की संभावना, तो लवो लवाब ये है कि एक तरफ हम बच्चों का धियान कर रहे हैं उनके लिए वैक्सीन पर ट्रायल हो रहा है और साल को अखीर तक हमारे पास वैक्सीन उनको देने लाइख एक हमारे पर रेगुलिटरी रिक्वार्मेंट पूरी हो जाएगी। लेकिन साथ इस साथ हमारा जो इस समय मुख्य मुद्धा है कि बड़ों को वैस्कों को पूरी तरह से सुरक्षित किया जा सकते। बिलकुल और इस समय हम अपने दर्शकों को वो टेलफोन नंबर बताना चाहेंगे जिस पर फोन करके वो इन विशेशक्यों से प्रश्न पूछ सकते हैं और उत्तर पा सकते हैं। आप नंबर नोट करें टेलिविजन स्क्रीन पर वो नंबर 011 दिल्ली का सेडी कोड और दूनिया भर से इस तरह की बातें आ रहे हैं कि आप एक वैक्सीन की डोज एक कंपनी के लीजे और दूसरी वैक्सीन कोई और ले लीजे तो मिक्सिंग जो है वैक्सीन की इसको लेकर और कुछ जगा ये भी कहा जा रहा है कि अभी कुछ अब्ली डेटा जो आ रहा है वो य अरत के संदर के एक कुछ स्टेडी आए है पर्टिक्लरी स्पीन से जो स्टेडी आई उसमें ये कहा गया कि पहली डोस कोवी शील्ड की दी गई और जो सेकेंड डोस थी वो फाइजर की दी गई तो उन्होंने पाया कि जो एंटीबोडी बने कोरोना की अगेंस्ट वो काफ कि अलग अलग मैनुफेक्टरर्स की दो वैक्सीन ले यही प्रिफरेबल है कि जिसकी एक वैक्सीन लगी है जिस मैनुफेक्टरर की सेकेंड भी उसी की लगनी चाहिए लेकिन वी आर होफुल कि हो सकता है ऐसा पॉसिबल हो और जहां तक आपने कहा कि जो उनकी इमिनिटी जादा डेवलाप हुई तो यह सच बात है कि जब सेकेंड डोस डिफरेंट ब्रांग की दी गई तो उनकी इमिनिटी में एंटी बाडी जो मैजर किये गए वो काफी जादा थे उनमें बट मैं यह कहना चाहूंगी यहां पर कि आज की डेट में यह एक्सपेरिमेंट नहीं यह एक वेग्यानिक प्रशन है इस समय इवन जो सेज है डॉचो में अभी मिक्सिंग और मैचिंग के लिए उन्होंने रिकॉमेंडेशन सुझाओ नहीं दिया है क्योंकि कही बार अभी यह जो उमा जी बता रही थी जब कोवी शील्ट पहले दिया जाता है और बाद में फ बिल्कुल ठीक नहीं रहेगा और फिराल जैसे की बताया है कि हमारे अभी हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि इस तरह की जो हैं शोदकार किये जाए जिससे कि आगे ज़रूरत पढ़ने पर कुछ इस तरीके से किया जाए क्योंकि हमारे पास अल्टिमेटली छे से आठ वैक्सि बन सकते हैं तो समय आने पर देखेंगे और इसके लिए अलड़ी तैयारी शुरू कर ठीक डॉक्टर नीरजा हम आपके पास आना चाहेंगे और ये बताएए आपने वैक्सीन के जो लाब हैं खास्तर से गरववती माहिलाओं के लिए जो आपने बताए यहां सेकिंड के लिए और दूसी सिचेशन यह होती है कि वो जब डिलिवरी के बाद घर पहुंचती हैं तो उसके कुछ दिन बाद वो करोना पॉजिटिव हो जाती हैं दोनों ही सितियां किस तरह की हो जाती हैं और फिर उसमें एक जो सबसे बड़ी समझ से आती है वो इस बात को लेकर जाती है डेलिवरी के बाद प्रसफ के बाद वो ये की बच्चे को दूद पिलाना घर के लोगों के सामने एक सबसे बड़ा प्रश्ण होता है कि मां को तो कोविड हो गया है अब ये बच्चे को दूद पिलाएं के ना पिलाएं ये वाकरी काफी कॉमन सिचुएशन रहा है क्योंकि ये रेक्मेंडेशन है कि हर गरबती महिला जहां तक हो सके जब वो हस्पिताल आए डिलिवरी के लिए किसी भी फसिलिटी में जाए तो जहां पे भी ये फसिलिटी है टेस्ट करने की वो टेस्ट किया जाए ये जरूरी न जाएगा तो जाहर है ये महिलाएं जेनरली स्पीकिंग इनके कोई सिम्टम्स कोई लक्षन नहीं होते हैं और इनको टेस्ट के दौरान पाया जाता है कुछ जरूर होती है जिनके सिम्टम्स भी होते हैं तो इन डिपेंट्स के इनका क्या सिचुएशन है यदि ये किसी कार जाए तो घर पे भी मैनेज हो सकती है या अगर उसको अड्मिशन की ज़रूरत है तो फिर कोवट सेंटर में होनी है इसुमिलरली अगर उनकी डिलिवरी का टाइम आ गया था तो अब उनकी डिलिवरी कोवर्ड सेंटर में होगी ना के एक नर्मल लेबर रूम में लेकिन ज जैसे हम बता रहे हैं सबको मास्क पहनिये, हाथ साफ करिये, सैनिटाइज करिये और बेबी को फीड करिये और उसके बाद फिर बेबी को थोड़ा सा डिस्टन्स पे रख दीजे जिस प्रकार से हम बाकियों के लिए कह रहे हैं तो उससे बेबी को breastfeed के लाब ज्यादा और इससे risk कम है और जैसे डॉक्टर रोडा ने भी बताया बच्चों में इस प्रकार से समस्या नहीं आती है तो अब इसका तो काफी experience हो गया, there is no doubt एक सूरत आपने बताई जहां उसको नहीं था और फिर जब वो delivery के बाद गई तो पता चला के positive हो गई तो that could be possible के कहीं से उन्होंने infection catch कर लिया हो फिर management again वही होता है कि उनके symptoms कितने हैं हैं या नहीं हैं, mild हैं तो घर पे ही जिस प्रकार से home isolation और वो चलता है, जिसके symptoms बढ़ गए हैं, फिर उन्हें लोटना पड़ेगा और उनको किसी COVID center पर अपना इलाज कराना पड़ेगा जी, डॉक्टर हुमा एक एक बात और खास्तोर से जो second wave के बाद जो बहुत से लोगों ने महसूस की है, long COVID को लेकर जो एक बात है बहुत से लोग जिनको arthritis है, किसी भी तरह की जोड़ों की इस तरह की समस्या है, जहां दर्द होता था, उसमें उम्रदराज भी लोग है बहुत से लोग ऐसे हैं जो करोना के बाद से घरों से अपने निकले ही नहीं है, उनके मन में एक डर भी है, उनको लगता है कि बाहर निकलेंगे तो मुश्किल हो जाएगी पहले से ही जिन लोगों की तवियत खराब है, उसमें जादतर लोग सिर्फ घरों में हैं, और अगर उनको इन्फेक्शन हो गया है तो बहुत से लोगों को जोड़ों की समस्या है, या कई लोगों को सेहत की और बहुत समस्या है, जिसको वो इस तरह से एक्स्प्लेन करते ह तो कहते हैं, ऐसे तो पता नहीं, लेकिन कुछ अच्छा नहीं लगता, ठीक नहीं लगता, क्या कहेंगे आप इन सब के लिए, और उनको क्या करना चाहिए? देखे, इसका जवाब मैं दो तरीके से देना चाहूंगी, पहली तो चीज है कि जिनको पहले से कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी, कि जॉइंट की प्रॉब्लम या मसल्स की प्रॉब्लम, दर्दें वगेरा नहीं थी, और एक वो गुरुप जिसको अल्रीडी प्री एग्जस की और भी वारल इंफेक्शन में नोन है, जो आप चिकिन गुनिया आर्थराइटिस का जैसे फ़क्जामपल नाम सुना होगा, दूसरी चीज जब वाइरस जो है वो इंफेक्ट करता है, तो बोडी के जितने और और सिस्टम है, सब में इंफ्लमेशन डॉकुमेंट हुआ ह इस वाइरस में भी डॉकुमेंट हुआ है, तो जो मसल है, मसल एंजाइम्स बढ़ जाते हैं लोगों की ये भी देखी गई है, तो बहुत सिवियर पें होता है मसल में, तो वो डिरेक्ट वाइरस की इंफेक्शन की वज़े से, दूसरा है कि इम्यून डिसरेगुलेशन मान इसको लॉंग कोविड का भी नाम दे रहें और उसको जैसे डिवाइड कर दिया है कि सबक्यूट अन क्रोणिक तो अगर तीन महीने से पहले तक यह प्रॉब्लम परसिस करती है तो कह दे तें सबक्यूट है और थ्री मंथ के बियॉंड अगर यह प्रॉब्लम पर्सिस कर रहे तो वो long COVID में आ जाता है जिसमें कि anxiousness, गबरहाट होना, heartbeat बहुत बढ़ जाना और काफी बीच बीच में रह रहे के परिशानी होना, नीदर का ना आना, depression, cognitive impairment ये भी सांस फूलना और खासी आना ये तो सब जानते हैं कि इसमें मिल जाती है तो ये सब परिशानिया जो हैं वो मिल रही हैं लोगों को, कहीं कोई इसका cause नहीं मिल रहा, सारे टेस्ट कराते हैं, normal आता है लेकिन देखा गया study में कि जिन लोगों को mild COVID था और उनका cardiac assessment किया गया after a month, तो ये पाया गया कि उनके heart में उस समय भी सूजन थी तो इसका मतलब कि सब clinical inflammation persist कर रहा है जिससे कि उनके सारे कभी marker बढ़े रह सकते हैं और इस तरह के symptom आ सकते हैं उनको जी, और जो आप बात कह रही थी, मुझे लग रहा था मैं भूलना जाओ इन symptoms में बहुत से लोगों को concentration एकाग्रता में कमी है यादाश्त में बहुत लोगों को कमी है कई लोग ये शिकायत करते हैं कि कोरोना हो गया उसके बाद से हम भूलने भी लगे हैं तो अब शायद आप सबके लिए एक और ये नया विशे होगा शोध का अलड़ी बड़ी सारी रिसर्च चल रही है पिलाल महराज चुसे हमारे एक दर्शक है अरुन बागरे अरुन जी, बहुत स्वागत क्या जाना चाहते हैं बताईए हमारा भी नमस्कार आपको जी, पूछे यह पूछा जाता हूँ, मुझे दो डोज लग गए है तो यह बुश्चल डोज लेला पड़ेगा क्या तीसरा अचा, ओके, डोक्टर उमा आप बताने चाहें कर रही है, वो उन लोगों के लिए बात की जा रही है, जिनका इम्म्यून सिस्टम वीक है जैसे कि ट्रांस्प्लांट पेशेंट्स हैं, या फिर और इम्म्यून सप्रेसिव ड्रग्स पे हैं या cancer, leukemia, lymphoma वाले पेशेंट्स हैं, उन में बूस्टर डोस की बात की जा रही है कि हो सकता है, थर्ड बूस्टर देने के बाद, जो उनकी इम्म्यूनिटी है, वो और ज्यादा डवेलप कर सके लेकिन इंडिया में आज की डेट में दो डोसेज ही रिकमेंडेड हैं, दो ही डोसेज लगवानी हैं डॉक्टर अरूरा, ये अरुन वागरे जी के प्रश्चन के साथ मुझे लगता है कि एक सवाल हम आप से जरूर पूछें और वो ये कि दुनिया भर में इस बात को लेकर जो करोना की जो वेरेंट्स हैं उनको लेकर चिंता इस बात को लेकर है कि जिनको नाचरल इंफेक्शन हुआ है और जिनके शरीर में इम्म्यूनिटी यानि एंटी बाडी बन गए हैं और दूसी तरह वो लोग जिन्होंने वाक्सिन ले ली है तो दर इस बात का है आप सभी विशेशक्यों को कि कहीं ये अब जो वेरेंट्स हैं ये एसकेप तो नहीं कर जाएंगे मतलब आपने वैक्सिन ली वे लेकिन उसके बाद भी इंफेक्शन हो रहा है उसको लेकर क्या वैक्सिन में कुछ बदलाव या उस तरह की क्या नीत आप लोग क्या सोच रहे हैं डॉक्टर अरोड़ा तो पहली बात ये कि आरुन का सवाल बहुत ही महत्तूर ये इस तरीके से कि दो टीके लगवाने के बाद क्या मैं निश्चिंद रह सकता हूं और सही बात ये है कि आज की तारीख पर जो भी वैग्यानिक साख्ष लबत हैं सारी दुनिया में ठीका लगने में हम वैक्सिन इसकेप की और ये एक वैग्यानिक वाद विवाद रहता है लेकिन एक आम आदमी के लिए मुख ये है कि टीका लगने के बाद उसको अस्पताल में तो दाखिल नहीं होना पड़ेगा बिमारी गंभीर तो नहीं होगी बिक्ती होने की संभावता नहीं है तो अभी पिछले हकते भारत में ही चेंड़ाई से पुलिस वालों के उपर ये शोद निकल के आया है कि अगर एक टीका लगा हो तो 90 प्रतिशत का बचाव रहता है और दो टीके लगे हो तो 90 प्रतिशत का बचाव रहता है प्रतिरोदक शर्बता रहती है गंभीर बिमारी से और बिल्कू से इसका मतलब यह है कि फिलाल यह बहुत मैं कहता हूँ बदमाश वायरस है यह पहलूपिया है समय समय पर अपना रंगत और अपना चेहरा बदलता रहता है तो उसके लिए एक regulatory system पे और वेग्यानिक तोर पे कोशिश की जा रही है कि समय समय पर जो वैक्सीन है उसको एक नए रूप दिया जाया जिससे कि वो नए variants को पकड़ सके और उसके अगेंस्ट प्रति रोधक्षमता पैदा कर सके लेकिन जो हमारी अभी की सारी वैक्सीन से हैं यह स्वबागी की बात है कि वह बहुत अच्छी तरीके से हमारी पृति रोधक्षमता को बनाया रखते हैं और कंभीर बिमारी ने हो की हलकी बिमारी फिर भी हो सकती है होगी जिसके लिए वैग्यानिक साख शुक लब दोंगे मकसद यह है कि हमारे सारी जनता को सबसे बहतरी इन प्रतिरोधक शम्ता बनी रहनी चाहिए और मिलनी चाहिए अगर टीका बनी जी और हमारे एक दर्शक घाजियाबाद से गौरव जी है टेलेफ़न लाइन पर गौर जी आप हैं लाइन पर नहीं है डॉक्टर नीरजा यह जो बात अभी डॉक्टर अरोरा ने कही कि अभी ऐसी कोई योजना नहीं है और समय समय पर हम रिवीव करते हैं बहुत से लोगों के मन में और मैं चाहूंगा डॉक्टर उमा आप आपकी भी चिपणी इस पर बहुत स लोगों के मन में मन में क्या बलकि वो कहते भी हैं कि कोविट को लेकर बहुत से प्रोटोकॉल्स हैं वो बदलते रहते हैं आज यह है कल को वो बदल जाता है एक डॉक्टर एक विशेशग्य और साइंटिस के तौर पर आप सब का क्या कहना बताईए यह बहुत चल के भी उसके रूप आ रहे हैं तो इसमें हमें constantly वो action and reaction type की situation रखनी पढ़ती है तो constantly data monitoring चल रहे हैं, constantly reports पे नजर है कि इंडिया से क्या report आई है, विदेश से क्या report आई है, अब हमारे लिए क्या वेस्ट है, तो existing knowledge के उपर हम चलते हैं जब और एक strategy बनाते हैं और फिर ह हम लगातार उसको review और audit भी करते रहते हैं कि इसमें कितना हमें फाइदा और कितना नुकसान रहा है और आगे चलके क्या उसका रुख चल रहा है कुछ modeling के उपर based है कुछ actual data के उपर based है पर दोनों तरीकों से देखते हुए हम रस्ते को थोड़ा बहुत I won't say कोई radical changes हुए है पर modifications हुए हैं तो वो versions बदलते रहते हैं कि अब आज की तारीक में अब आप इस चीज़ को follow करिए और वो बहुत important है to get the proper outcome. Absolutely और हम इसको आगे और भी आप शेशक्रियों से पूछे हैं उससे पहले हमारे दर्शक सपना मद्रप्रदेश से मनोच सिंग telephone line पर हैं. आप प्रश्ण पूछ सकते हैं. मनोच जी सवाल पूछे है. आप हमें सुन पार हैं मनोच जी? Hello. जी मनोच सवाल पूछे हैं? जी. मनोच से न बो रहे हैं. जी. सतना से. जी. अपने टीवी सेट के हावास कम करना है, सवाल पूछ लीजी. जी बताएं मनुजी मनुजी आपकी बात स्वष्ट नहीं आ रहे हैं आप एक बार में अपनी बात कहें आप अपने टीवी के आवाज बंद करके प्रश्ण पूछ लीजे तो उत्तर मिल जाएगा वरना टुक्डों टुक्डों में आवाज आ रहे हैं आपकी जी बताएं अच्छा डॉक्टर अर रही है किसी को एडवर्स एफेक्ट फॉलूइंग इम्मिनाजेशन और यह तो मृत्यू की बात कर रहे हैं तो क्या ऐसे मामले हुए हैं और अगर ऐसा कोई मामला हो तो उसमें क्या मौावजा या सरकार की उसे क्या कदम उठाए जाएगा क्रिपया बताएं तो मनोज का य वैसकोगो तीका लगाया जारहा है विएज़ कोने संवेश शुख वाले निकों बाकी बीमारी यह होती है उन लोगों में टीका तो लगाया लकिन कंवह बार किसी को भार हो सकता एक में हैम्रेज भी हो सकता है लेकिन एक मुंख्य चीज है कि वैक्सीन की वज़े से तो कोई समस्याप हो सकती है कि नहीं हो सकती है तो हम लोग रेगुलर्ली इस चीज़ को देख रहे हैं कि वैक्सीन की वज़े से कोई नुकसान तो नहीं हो यह देखा गया है कि 94-92 प्रदिशत लोगों में केवल बुखार हलका सा दर्द और एक हरारत स इवेंट करें गये हैं वहां पर बहुत सिवेर अलर्जी हो सकती है जिसको एनफायल एक्सिस कहते हैं सिवेर अलर्जी का मतलब होता है कि स्किन पे चमडी के ओपर आपके पास थपड या रैश हो जाती है उसके लावा सांस लेने में तकलीफ हो सकती है ब्लड परिशर पूरे जो 40 करों ठीके गए है तो एक व्यक्ति की जान गई है वो सिवेर अलर्जी से क्यूंकि ठीका लगने के बाद इसको अलर्जी की इसके अलावा जो ठीका लगने के उसरे पांच में छटे दिन में जो बाकी मिर्थिव गोई है उसमें सब की जांच की जाती है और ये में हम्रेज हो जाए तो उसका ठीके से कोई लेना देना नहीं संबन नहीं होता है तो ओवरॉल ये मैं आश्वस्त करना चाहूंगा मनोच जी को भी और उनके द्वारा अन्य दर्शकों कि दोनों टीके पूर्टा सुरक्षित है आज 40 करों लोगों को ठीका मिल चुका है और एक कहावत है हाथ कंगन को आर्सी क्या इससे बहतर वैग्यानिक साक्ष क्या हो सकता है कि इतने लोगों को ठीका लगा है और ये सुर सवाल पूछे जी से आलो जी सतीश अम सुन रहा है आपको आप सवाल कर सकते हैं ये मैंने वैक्सीन कोवी शिल्ड 9 मैंने वैक्सीन कोवी शिल्ड 9th मार्च को ली थी जी और फिर मैंने मदर को वैक्सीन लगवाने गये थी 3 यर ओल जी जी बताएए और मदर को वैक्सिन लगवाने 10th April को गए, मदर 83 एर ओल्ड है और फादर को भी लगवाई वैक्सिन 10th April को ही Co-Axin, और तो हमको सब कोविड हो गया, क्योंकि वैक्सिन लगवाई थी हमें, तो फाइव मेंबर्स है, अब हम ठीक हो गया है सभी, और ठीक होने के बाद मैंने दूसरी कोविशीर लगवाई और मज़र को और फादर को भी लगवा दिया 86 और 83 एड़ा दो वैक्षिन लगवा दियां ठीक है तो अब मेरा कुश्चन ये है कि जी बोले है जती जी तो मेरा कुश्चिन यह है जर कि मेरी मदर दूसरा वैक्सिन लगवाने में अर्याना कानी कर रही है और मुझे थोड़ा लॉंग कोविड जैसा जिसको बूलते है वो एक गुड़ने में दर्द रहता है तो किसमे इफेच्शन हो सकता है और है डी तोक्टर हुमा क्या कहना नहीं देखे पहले जो लोग वैक्सिन लगवाने गए तो यह देखा गया कि कुछ लोगों कोक इन्फेच्छन हुआ वैक्सिन लगवाने के कुछ दिनों के अंदर तो इसमें दो possibilities हैं, एक, पहले से उनको subclinical infection था, जो कि manifest हुआ vaccine लगवाने के बाद, यानि कि लक्षन vaccine लगवाने के बाद आए, दूसरी possibility देखी गई, कि जो vaccination centers थे, वहां पे बहुत भीड बाहर देखी गई, और उसमें लोगों ने mask आप जानते हैं, कि वो ठीक से नहीं use करते हैं, तो बाहर की जो हवा है, उसको ब्रीद कर रहे हैं, तो infection वहां से पहुंच सकता है, दूसरी लोगों में ये एक धारणा, कि सुई लग गई, तो उसके बाद कमजोरी सी लगेगी, तो बिठा दो, इसको कुछ खिला दो, पानी पिला दो, या juices पिला दो, तो ये भ पूरी तर है, और उनमें antibodies, immunity डवलप होई, फिर भी infection हो गया, तो लोग ये बिलकुल ना सोचें कि वैक्सीन लग रही है, उसके बाद भी infection हो रहा है, तो हम नहीं लगवाएंगे, फाइदा क्या है, फाइदे बहुत हैं, सबसे पहला फाइदा की infection होता है, बहुत ही mild लक् पाइदे हैं, ये एक छोटा सा जुकाम खांसी बनके रह जाता है, अगर vaccine लगा ली है तो, लेकिन इसका मतलब ये बिलकुल भी नहीं है, कि COVID appropriate behavior को follow ना करें, यानि कि मास्क खटा दें, कि अब तो vaccine लगा ली और हमें थोड़ा सा mild infection होके रह जाएगा, क्योंकि जो जरूरी नहीं है, कि जिसने, माल लीजे, सौ लोगों ने vaccine लगवाई, दोनों doses लगवा लिए, उन सौ लोगों में एक जैसी immunity डवलप हो, क्योंकि जो हमारी बोडी की immunity है, वो genetic factors decide करते हैं, और कुछ environmental factors decide करते हैं, जो कि over the period of year हमारे immunity को influence करते हैं, तो इसलिए COVID appropriate behavior जरूरी है, जिनो इनोंने अपने आपको पूरी तरह vaccinate भी करवा लिया है, जिससे कि वो दूसरों को बचा सके, infection को फैलाए ना, और इनोंने घुटने में दर्द की बात कही थी, अपनी माता जी के बारे बताने तो इनकी माता जी बिलकुल चिंता ना करें, घुटने का दर्द उनको पहले जाएगा एक्सराइज करें, लेकिन वो वैक्सीन जरूर लगवाएं क्योंकि वो हाई रिस्क में आती है, ठीक है, यह महतवपून बात है, और फिलाल हमारे एक और दर्शक जांसी से जोड़गा है, Manoj Saigal, Manoj जी सवाल पूछे आम, जी मनोजी पूछे सवाल, पूछे सव जी मनोजी हमें आपको सुन सकते हैं, जी सवाल पूछे आप, हमारा सवाल ये है कि, एक्चली मेरी उमर फिप्टी टू है, और वाइप की उमर माने जो है, 46 है और बच्ची की 19 है, तो मैं ये चाहता हूँ कि, ये वैक्सीन हम अगर लगवाते हैं, तो इसमें कोई पहले टेस्ट करा के लगवाया है, या डारेक्ट लगवा सकते हैं, कि जिसके कोई साइड अफेक्ट ना हो, या कोई टेस्ट कराया जा सकता है, दौक्ट नीचा, आप कहना सहींगे उनको? नहीं, आप बिलकुल बेफिकर होके सभी जन जाके लगवा सकते हैं वैक्सीन, इसमें आपको पहले कोई टेस्ट कराने की आवश्यक्ता नहीं है, और वहाँ पे जाके वैक्सीनेशन सेंटर पे आज की तारीख में तीनों जनों का वैक्सीनेशन हो सकता है. जी, डॉक्टर अरुरा, आपके पास आना चाहेंगे हम और दुनिया भर में जो चिंताएं वेरियंट्स को लेकर हैं इस समय, आप क्या कहना चाहेंगे कि क्या सिर्फ हम टी का करण और करोना अप्रोप्रेट बिहेवियर से ही इस से लड़ सकते हैं? मैं इसका जवाब एक और सवाल से कुछता हूँ. हमारे पास इसके अलावा कोई आल्टरनेटिव भी नहीं है. हमारे पास एक ही यही दो आल्टरनेटिव हैं कि हम करोना उप्योग वैवार को बनाए रखें और दूसरा जो वैक्सीन है उसको लगवाएं क्योंकि ये पूर करोना का वेरियंट फैला हुआ है उसके अगेंस्ट वो प्रभावी है कि नहीं है. और जिस दिन हमें लगेगा कि कोई पर्टिकुलर वैक्सीन प्रभावी नहीं है तो उस वैक्सीन को विट्रॉव कर लिया जाए. तो यह मैं आश्वस्त करना चाहूँगा कि वैक्सीन जो भागें. वो क्योंकि हमारे लिए घातब मुश्त. जी बिल्कुल अब समय लगबग खत्म होने को है. हम चाहेंगे कि आप अपनी बात 30 सेकंड में हमारे सामने रखें. टॉक्टर नीर्चा, मा और बच्चे के स्वास्त के लिए टीका करन कितना जरूरी होगा? और कोई ही ना करे, आप क्या कहना चाहेंगे? इस विशे में मैं कहूंगी कि जल्द से जल्द लगाएं और ये धियान रखें कि ये ठीका फिलहाल उनके आंटी नेटल केर के जो सेंटर बने हुए हैं प्रसूती वाले उधर नहीं उपलब्द है. उनको कोविन के थ्रू ही जाना है और कोविड जहां वैक्सिनेशन हो रहा है वहीं लगवाना है. सिवाए महराष्टरा में शायद अब कोशिश कर रहे हैं कि उसको टेटनेस वगेरा जहां लगता है वहां लगे. तो इसके इंतजार में ना रहें कि हमारे सेंटर पे जब आएगा तब हम लेंगे उन्हें इ विग्यान वाइरस से कब आगे निकलेगा? बहुत जल्ट या कुछ समय लगेगा? नहीं वाइरस व विग्यान मेरे हिसाब से साथ साथ चल रहे हैं. कुछ नई जरूरत होती है तो विग्यान नहीं तो टेर साल के अंदर वैक्सिन इतनी सारी आ जाना. कल मैं लिस्ट देख है कि हुमानिटी इसमें जीतेगी. इसमें जीतेगी इसमें जीतेगी. डॉक्टर उमा, आप क्या कहना चाहेंगी? खास तोर पे लोगों को वैक्सिन को लेकर बहुत भ्रम है. जैसे अभी हमारे कई दर्शकों ने पूचा. कुछ लोग ये भी कहते हैं कि हमने वैक्सिन यानि कि मास्का इस्तेमाल करें. बिर्कुल भीडबार वाली जगों पर ना जाएं जब तक जरूरत बहुत नहीं है तब तक और वैक्सिनेशन जरूर कराएं. क्योंकि जितना वक्त आप इस वायरस को देंगे और अपने धुलमुल एटिट्यूड रखेंगे कि चलो कर ले जरूरी है. बहुत धन्यवाद डॉक्टर उमा, डॉक्टर नीजा, डॉक्टर एंके रोड़ा आप सभी का बहुत धन्यवाद कारिकर्म में शामिल हुए आप सभी और हमारे सभी दर्शकों का भी धन्यवाद. और चलते चलते वही दो बाते हम सब को याद रखनी है. टीक नियाद रखेंगे और चलते चलते एक शेर है किसी शायर का कि शाखें रही तो फूल और पत्ते भी आएंगे, ये दिन अगर बुरे हैं तो अच्छे भी आएंगे. बहुत धन्यवाद, नमस्कार. क्या शर्मा रहा है? दाद खाज खुजली है. सब को होती है. जालम लोशन. मुझे तादी ने दिया. और बोडी चल्म रोकों पर पड़े भारी. जालम लोशन है पुराना खिला दी. जो पुराना बही बैतर है. यह जो सालम लोशन. पास्टिस, ट्रस्टिट, टेस्टिस, पीरियो खोली मैंने डीसाइड कर लिया है. अपना बीजनेस शुरू कर ओंगे. अच्छा. इन पर्दम भी शोच लिया है.